चलिए तो आज हम सीखते हैं एक और एडवांस English स्ट्रक्चर। यूज़ है आपका by the dint of. By the dint of. तो बाय the dint of इसका मतलब होता है के बलबूते पे, इसके बल पे, इसकी वजह से, इसके बलबूते ये कम होता है। जैसे आप एग्जाम अक्सर आप बोलते हो कि पैसे की बदौलत, पैसे के बलबूते पे आप सब कुछ नहीं खरीद सकते हो, तो आप बोल सकते हैं you can't buy everything by the dint of money. वो हमेशा अपने पिताजी के दम पे बोलता है, पिताजी के बलबूते पे बोलता है, दम पे बोलता है। तो आप बोल सकते हो he always speaks by the dint of his father. तो बाय the dint of. ऐसे ही उसने अपने स्किल्स के जरिए ही या बलबूते पे, स्किल्स के बलबूते पे उसने जॉब प्राप्त करी। He got the job by the dint of his skills. मेहनत के बलबूते पे आप कुछ भी पा सकते हो। You can get anything by the dint of your hard work. मैं अपने भाई के बलबूते पे दुनिया जीत सकता हूँ। तो I can win this world by the dint of my brother. तो इस तरह से आप यूज़ कर सकते हो के के बलबूते पे, के दम पे, के बल पे, के जोर पे। तो आप बोल सकते हो by the dint of. English सीखने को विश जो Lalit English. एक सेंटेंस आप भी बनाइएगा कमेंट बिलो। Thank you. हाँ, आप बना सकते हो, आप English सीख सकते हो प्रैक्टिस के बल पे। Comment below.